खबरों की दुनिया से जुड़े रहने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। अगर आप भी देना चाहते हैं कोई खबर या जानकारी तो इन नंबरों पर करें संपर्क। उत्तराखंड में एक बार फिर धरती हिलने से हड़कंप मच गया। दरअसल यहां भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। जोशीमठ से 31 किलोमीटर पश्चिम दक्षिण पश्चिम में शनिवार सुबह पांच बजकर अट्ठावन मिनट पर यह भूकंप आया है। नेशनल सेंटर फॉर सीस्मोलॉजी के मुताबिक इस भूकंप की रिक्टर स्केल पर तीव्रता चार दशमलव छह रही है। हालांकि अभी तक भूकंप की वजह से किसी तरह के जान माल का नुकसान होने की खबर नहीं है। हम आपको बता दें कि भूकंप के लिहाज से उत्तराखंड बेहद संवेदनशील है। दरअसल उत्तराखंड भूकंप के जोन पांच में आता है। जानकारी के मुताबिक उत्तराखंड के चमोली, पौड़ी, अल्मोड़ा आदि जिलों में भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए हैं। भूकंप के झटकों की वजह से लोगों में खासी दहशत फैल गई और वे अपने घरों से बाहर निकल आए। बता दें कि इससे पहले अगस्त में उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में तीन दशमलव आठ तीव्रता का भूकंप आया था, जबकि 24 जुलाई को देर रात उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में भूकंप के झटके महसूस किए गए थे। भूकंप की तीव्रता रिक्टर स्केल पर तीन दशमलव चार मापी गई थी। उत्तरकाशी से पहले उत्तराखंड के एक और पहाड़ी जिले पिथौरागढ़ में भी 28 जून को तीन दशमलव सात तीव्रता का भूकंप महसूस किया गया था। तब इस भूकंप का केंद्र पिथौरागढ़ से 55 किलोमीटर दूर पाया गया था। बता दें कि आईआईटी रुड़की के वैज्ञानिकों की टीम ने उत्तराखंड भूकंप अलर्ट ऐप बनाया है, जो कि पाँच दशमलव पाँच तीव्रता का भूकंप आने पर अलर्ट करेगा। उत्तराखंड में भूकंप आने पर मौजूदा समय में इकहत्तर सायरन और एक सौ पैंसठ सेंसर लगे हैं। देश में पहली बार ऐसा मोबाइल ऐप उत्तराखंड में बनाया गया है, जो भूकंप आने से 20 सेकंड पहले न सिर्फ चेतावनी देगा बल्कि भूकंप आने के बाद फंसे लोगों की लोकेशन भी बताएगा।
सब्सक्राइब करें ABNEWSINDIA के यूट्यूब चैनल को, क्योंकि हम रखते हैं आपको हर पल अपडेट।